Hello everyone, welcome back to ssc mathon RRB NTPC group के लिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ABCD is rectangle of dimension 6 centimetre and 8 centimetre. D and B F are the perpendicular drawn on the diagonal of the rectangle. What is the ratio of the shaded to that unshaded region? ये शेडेड रीजन के साथ और ये अनशेडेड रीजन, इन दोनों का एरिया का रेशियो मांगा है। एक चीज़ देख के बताओ, क्या आपको लग रहा है A E D and the triangle B C F are similar? कैसे हो जाएगा सर? सर देखिए, ये स्ट्रेट लाइन, ये स्ट्रेट लाइन पैरेलल है और ये एक इंटरसेप्टेड लाइन है, तो ये एंगल ये एंगल सेम है, क्योंकि ये स्क्वायर है तो ये लाइन ये लाइन भी सेम है, दो हो गया। सिमिलरली ये परपेंडिकुलर है तो इसके कारण ये 90 डिग्री ये 90 डिग्री है, तो ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल है। सिमिलरली शेडेड में D C F, D C E, D C E, triangle D C E and the triangle A B F, those are the similar triangle. ठीक है, एक ही ट्रायंगल है, दोनों का एक ही टाइप का है। ठीक है, तो एरिया के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक एक को निकालेंगे और दोनों का हो जाएगा। तो area of triangle A E D area into two ये कर देंगे तो एरिया ऑफ अनशेडेड रीजन मिल गया। तो area of two into triangle D C E, ये एरिया। अब दोनों का एरिया का ratio two times two times cut गया, तो ये अनशेडेड इज टू शेडेड निकाला जा रहा है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, what is the ratio of the shaded to that unshaded, तो इसको पलट देते हैं। ट्रायंगल डी सी ई का एरिया, एरिया और ट्रायंगल ए ई डी का एरिया ये निकालना है। अब सर एक चीज़ देखो, डी सी ई का एक साइड का D C E, D C E का एक साइड का वैल्यू दिया हुआ है आठ और ए ई डी का एक साइड का वैल्यू दिया हुआ है वो भी कितना, A E D, A E D का इसका भी आठ। तो ये क्या है सर, ये हाइपोटेन्यूज का लेंथ है, ये सिक्स है, सॉरी ये सिक्स है, हाइपोटेन्यूज का लेंथ है और ये भी हाइपोटेन्यूज का लेंथ है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है, उसका साइड का स्क्वायर कर देंगे। तो डी सी का क्या हो जाएगा sir, eight square and A D का क्या हो जाएगा सर, सिक्स स्क्वायर। तो क्या हो रहा है सर, आठ आठ चौंसठ बटा छः छः छत्तीस, तो चार नौ छत्तीस, चार सोलह चौंसठ, तो sixteen is to nine is the correct answer, option number B. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.